देखिए क्वेश्चन है, ए कोई काम 20 दिन में तथा बी 30 दिन में करता है। यदि ए काम शुरू करता है और काम करने के पाँच दिन बाद बी जुड़ जाता है तो काम पूरा होने में लगा समय ज्ञात करें। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को बनाने के लिए मैं आपको इजीली मेथड से बताऊंगा, मतलब कि आपके दिमाग में घुस जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ए कितना दिन में काम करता है, बीस दिन में करता है। उसके बाद बी कितना दिन में काम करता है, तो तीस दिन में करता है। अब आपका इसका टोटल वर्क निकालना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि बीस और तीस का आपको लघुत्तम निकाल के जो आता है दोनों में उसको आप लिख लेते हैं। यहाँ पर साठ होगा क्योंकि बीस से भी ये कट रहा है और तीस से भी कट रहा है। अब इसका एफिशिएंसी अगर आप निकालते हैं तो बीस या साठ हो जा रहा है और तीस दूनी साठ, यानी कि ये जो है इसका इफिशियंसी है, यानी एक दिन में ए तीन काम करता है और बी एक दिन में दो काम करता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन पर, यहाँ तक मेरा काम हो गया। अब इससे आगे चलते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक लकीर यहाँ से यहाँ तक आप खींच लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से पढ़िए, कह रहा है यदि ए काम शुरू करता है, यानी कि ए यहाँ से काम शुरू किया, उसके बाद कह रहा है काम करने के पाँच दिन बाद, यानी कि पाँच दिन तक तो ए काम करता है, उसके बाद कह रहा है कि बी जुड़ जाता है, यानी कि पाँच दिन तक सिर्फ ए ही काम किया, उसके बाद यहाँ से मैं मान लेता हूँ एक एज्यूम कर लिया, पाँच दिन बाद बी जुड़ जाता है, यानी कि ए तो काम कर ही रहा है, उसके साथ क्या हो रहा है कि फिर बी भी जुड़ जाता है, बी जुड़ जाता है तो काम पूरा होने में लगा समय ज्ञात करें, यानी कि यहाँ तक में काम पूरा हो जाता है। अब देखिए ए तो यहाँ तक ही काम कर रहा है, पाँच दिन तक ही काम कर रहा है, तो पाँच दिन तक एक दिन में ए तीन काम करता है, तो पाँच दिन में ए कितना काम कर देगा, पंद्रह काम कर देगा, यानी कि आपका जो एक दिन में आपका पंद्रह काम कर देगा, पंद्रह यूनिट। अब देखिए पूर, ये जो पूरा दिया हुआ है साठ, ये कुल काम है, यानी कि ये साठ पूरा कुल काम है। अब साठ में से पंद्रह आप माइनस कर देंगे तो आपका आ जाता है पैंतालीस, यानी कि अब सिर्फ पैंतालीस काम बचा हुआ है, क्योंकि पंद्रह काम तो ए ने यहाँ तक कर ही दिया, क्योंकि ये क्वेश्चन बता रहा है। अब कह रहा है यहाँ पर कि अब तो जो ए प्लस बी, यानी कि अब जो बचा हुआ काम है वो तो ए प्लस बी मिलके करेगा, यानी कि पैंतालीस काम अब ये दोनों मिलके करेगा। और हमें यहाँ दिया हुआ है कि एक दिन में ए तीन काम करता है और एक दिन में बी दो काम करता है, तो पैंतालीस काम अगर ये दोनों मिल के करेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, तीन और दो को आपको जोड़ लेना है और इससे डिवाइड कर देना है। अब आप इससे अगर काटेंगे तो ये आ जाता है नौ दिन, यानी कि नौ दिन में ये पैंतालीस काम दोनों मिल के करेगा, तो यहाँ आ जाएगा नौ दिन। अब देखिए ये मेरा क्वेश्चन अब सॉल्व हो गया। अब पूछ रहा है तो काम पूरा होने में लगा समय ज्ञात करिए, तो पाँच दिन ये टाइम लगा, नौ दिन ये, यानी कि कुल चौदह दिन का समय लगा। आप देखिए कुल चौदह दिन का समय लगा, यानी कि पाँच दिन ये और नौ दिन ये। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को बनाएंगे इजीली मेथड से, जैसे जैसे क्वेश्चन करेगा वैसे वैसे बनाएंगे, तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।